हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। PHP और ajax की इस सीरीज में आप सीखने वाले हैं कि कैसे हम dynamic dependent select box बना सकते हैं। तो ये पहले देखते हैं कि dependent select box कहते कैसे हैं। यहाँ देखिए वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपने एक पेज ओपन किया है जिसके अंदर मैंने dynamic dependent select box बना रखा है। यहाँ देखिए, यहाँ पर एक है country और है स्टेट्स। अब मैं चाहता हूँ जिस भी country को मैं सिलेक्ट करूँ उससे रिलेटेड स्टेट्स जो है वो यहाँ पे लोड हो जाएं। अभी देखिए यहाँ पर कुछ भी लोड नहीं हो रहा, मगर जब मैं यहाँ पर गया तो मैंने यहाँ देखिए तीन कंट्रीज ऐड कर रखी है। मैं इंडिया को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ देखिए यहाँ पर हमारे पास डाटाबेस के अंदर जितनी भी इंडिया से रिलेटेड स्टेट्स मैंने ऐड कर रखी थी वो सारी यहाँ पर शो हो रही हैं। मैं यहाँ पर चेंज करता हूँ, देखिए मैंने पाकिस्तान किया तो उससे रिलेटेड तीन स्टेट्स आ चुकी हैं। अगर मैंने यहाँ बांग्लादेश किया तो ये बांग्लादेश से रिलेटेड भी तीन स्टेट्स यहाँ पे शो कर रहा है। और इसमें देखने वाली बात यह है कि इसमें पेज भी रिफ्रेश नहीं हो रहा क्योंकि हमने इसमें ajax यूज़ किया है। तो यही हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं और जो हम इस वीडियो में डाटाबेस यूज़ करने वाले हैं इसके लिए उसको भी आप समझ लीजिए। यहाँ देखिए, यहाँ पर हम जो इस वीडियो में डाटाबेस यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है टेस्ट और उसके अंदर हमने दो टेबल्स बनाए हैं। एक है country अंडरस्कोर टीबी मतलब कि टेबल, एक है स्टेट टीबी। यहाँ पे आप देख रहे हैं country का टेबल है जिसमें दो कॉलम्स आ रहे हैं, सी I D और सी नेम, मतलब कि country I D और country name. यहाँ पे आप देख रहे हैं यही वाले आईडी जो है हम दूसरे वाले टेबल के अंदर यूज करने वाले हैं। स्टेट टीबी मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पर तीन कॉलम्स आ रहे हैं, एस I D मतलब कि स्टेट आईडी, स्टेट नेम और country. यहाँ पर स्टेट आईडी और उसकी नेम तो आ ही रहे हैं, साथ में यहाँ पर country का आईडी आ रहा है कि कौन सी country में ये स्टेट्स एग्जिस्ट करती हैं। आप देख रहे हैं वन जो है वो इंडिया का है, टू जो है पाकिस्तान का है, थ्री जो है वो बांग्लादेश का है। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपना प्रोजेक्ट ओपन कर लिया जिसका नाम है dependent select box. आप देख रहे हैं इसके अंदर बेसिकली दो फोल्डर्स हैं, एक है सीएसएस का फोल्डर जिसमें हमने स्टाइलिंग की हुई है और इसके बाद है जेएस का फोल्डर जिसके अंदर हमने jQuery को रखा है क्योंकि ये इसी को यूज करके हम ajax लगाने वाले हैं। और यहाँ पर हमारे पास दो फाइल्स हैं, एक है index.php जो आपको यहाँ पे दिख रही है, ये एक टेम्पलेट फाइल है, और इसके साथ में एक है लोड cs। यहाँ पे cs का जो मतलब है वो है country state, तो ये अभी खाली है बिल्कुल, इस पे भी हम अभी काम करेंगे। अब यहाँ पे पहले आप इंडेक्स फाइल को देख लीजिए। यहाँ पर हमारे पास एक फॉर्म है और उसके अंदर हमने दो सेलेक्ट बॉक्स बनाए हैं। एक देखिए ये है country के लिए जो भी खाली है, इसके अंदर एक डिफॉल्ट हमने यहाँ पर ऑप्शन बटन डाला हुआ है जिसका नाम है सिलेक्ट country. ये फर्स्ट टाइम यूजर को दिखता रहेगा। उसके बाद हमने एक दूसरा सेलेक्ट बॉक्स बनाया जिसपे आईडी लगाया स्टेट, और इसके अंदर भी हमने यहाँ पर एक खाली ऑप्शन बटन डाला है। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं इसको डिलीट भी कर सकता हूँ।
और इसके नीचे देखिए यहाँ पर हमने एक jQuery की फाइल को प्लेस किया है, मतलब कि अटैच किया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग लगाया जहाँ पर हम jQuery का अपना बेसिक कोड करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ jQuery के बेसिक कोड से, डॉक्यूमेंट डॉट रेडी, और इसके अंदर एक फंक्शन बना लेता हूँ। ये देखिए, अब इसके अंदर सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि जैसे ही पेज लोड हो तो हमारा जो कंट्री नाम का जो सिलेक्ट बॉक्स है उसके अंदर कंट्रीज लोड हो जाए। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कंट्री का सिलेक्टर बना लेता हूँ और यहाँ पर उसके अंदर कंट्रीज लोड कर देता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर एक फंक्शन बना रहा हूँ लोड डाटा, और इसको बाहर कॉल भी कर लेता हूँ कि जैसे पेज लोड हो ये कॉल भी हो जाए। अब इसके अंदर आकर सबसे पहले मेरे को ajax की कॉल लगानी है। तो ajax की कॉल के लिए मैं यहाँ पर लिखूंगा डॉलर डॉट ajax, और यहाँ पर इसके अंदर जो सबसे पहला पैरामीटर मैं यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है यूआरएल। और यहाँ पर कौन सा यूआरएल, जो मैंने दूसरी फाइल बनाई है load hyphen C S dot P H P, ये देखिए यहीं से हमारी जो कंट्रीज हैं वो लोड होंगी। तो इसका भी अभी मैं कोड करूंगा और यहाँ पे देता हूँ टाइप कि यहाँ से जो मैं डाटा भेजूंगा दूसरी वाली फाइल में उसका फॉर्मेट क्या रहेगा, उसका फॉर्मेट रहेगा पोस्ट, मतलब कि जो उसकी टाइप है वो है पोस्ट। और उसके बाद मैं यहाँ पर अपना एट्रीब्यूट यूज़ करूँगा जिसका नाम है सक्सेस। अब जैसे ही ये फाइल जो है हमें सक्सेसफुली डाटा रिटर्न कर देती है तो ये वाला फंक्शन यहाँ पे मैं बना रहा हूँ जो वो कॉल हो जाएगा और उसके अंदर कुछ वैल्यू रिटर्न होगी, तो उसको मैं डाटा नाम के एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करा लूँगा। और उसको मुझे कहाँ पे एम्बेड करना है, देखिए मैं उसके लिए यहाँ पर जो ये हमारा कंट्रीज नाम का आईडी है इसी के अंदर यहाँ पर इसको अपेंड कर दूंगा। इसको नहीं हटाना मुझे, इसके बाद ही मुझे लगाना है वो ऑप्शन बटन। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसका सिलेक्टर बना लेता हूँ और इसमें कर देता हूँ अपेंड। अपेंड क्या करना है, जो मेरे पास यहाँ पे डाटा रिटर्न होके आया है, ये देखिए। अब इसके बाद हम अपना आगे का काम शुरू कर लेते हैं, मतलब कि इस फाइल का जिसका नाम है load hyphen C S dot P H P, क्योंकि ये हमें कंट्री का सारा डाटा रिटर्न करने वाली है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर सबसे पहले मैं एक कनेक्शन बना लेता हूँ और उसके लिए मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ कॉन, और उसके अंदर अपना कनेक्शन बनाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने कनेक्शन बना लिया, कॉन नाम का एक वेरिएबल लिया, उसके अंदर फंक्शन चला लिया माई सिक्वल कनेक्ट। यहाँ पे होस्ट का नाम दिया लोकल होस्ट, उसका यूजर नेम पासवर्ड नील है और डाटाबेस का नाम जो है वो है टेस्ट। और अगर ये फंक्शन रन नहीं होता तो उसके लिए भी मैंने यहाँ पर डाई फंक्शन कॉल कर लिया। अब इसके बाद यहाँ पर मैं अपनी सीक्वल की कमांड लिख लेता हूँ। उसके लिए मैं सीक्वल नाम का एक वेरिएबल बना रहा हूँ और उसके अंदर देखिए मैंने यहाँ पर अपनी सीक्वल की कमांड भी लिख ली है, select star from table name, जिसका नाम है कंट्री अंडरस्कोर टीबी। तो यहाँ से हमारे पास सारी कंट्रीज का जो रिकॉर्ड है वो लोड हो जाएगा। इसको रन करने के लिए भी मैं अपना फंक्शन बना लेता हूँ माई सीक्वल क्वेरी, ये देखिए, यहाँ पर मैंने क्वेरी नाम का एक वेरिएबल लिया और इसके अंदर यहाँ पर मैंने माई सीक्वली अंडरस्कोर क्वेरी नाम का फंक्शन रन कर लिया। इसके अंदर दो पैरामीटर दिए, पहला कनेक्शन, फिर हमारा सीक्वल की कमांड। अगर ये फंक्शन रन नहीं होता तो उसके लिए भी मैंने यहाँ पर डाई फंक्शन लगा लिया, जो ये मैसेज दे देगा क्वेरी अनसक्सेसफुल। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे एक लूप चलाना है। लूप से पहले मैं यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेता हूँ, उसका नाम मैं रख देता हूँ जैसे S T R। S T R मतलब स्ट्रिंग, क्योंकि जितना भी यहाँ पर रिकॉर्ड आने वाला है इस वाली फाइल में से, जो हमारे पास ये टेबल है, उस सबको मैं आपस में कॉन्कैट करने वाला हूँ ऑप्शन टैग बनाकर। अब इसके बाद मैं यहाँ पर अपना एक वाहिल का लूप चला लेता हूँ, जिसके अंदर जो भी हमारे पास यहाँ पर डाटा है क्वेरी नाम के वेरिएबल के अंदर, उसको मेरे को आपस में कॉन्कैट भी करना है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने वाहिल का लूप चला लिया, यहाँ पर मैंने एक वेरिएबल लिया रो, और इसके अंदर यहाँ पे अपना फंक्शन चला लिया माई सीक्वली का, माई सीक्वली फेच एसॉक, जो कि एक एसोसिएटिव एरे के वे में यहाँ पर इस वाले एरे में से वैल्यूज निकाल लेगा। अब उसको मेरे को आपस में कॉन्कैट भी करना है, तो उसके लिए यहाँ पर मैं अपना वही वाला वेरिएबल ले लेता हूँ, ऊपर वाला एस टी आर, और इसको यहाँ पर मैं कॉन्कैट कर रहा हूँ। यहाँ पर इसके अंदर आकर मैं स्टार्ट कर लेता हूँ अपना ऑप्शन टैग। ये देखिए, इसके अंदर यहाँ पर मैं अपना ये वाला वेरिएबल जो है इसको कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि एक एरे है और इसी की मेरे को वैल्यूज दिखानी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कंट्री का नेम शो करना चाहता हूँ। तो डाटाबेस के अंदर जो मैंने कॉलम लिया है कंट्री टीवी के अंदर, उसका नाम है सी नेम, मतलब कि कंट्री नेम। तो यहाँ मैं करली ब्रेसेस लगा लेता हूँ और यहाँ पर रो नाम का जो वेरिएबल है, फिर स्क्वेयर ब्रेसेस, और यहाँ पर हमारा आ जाएगा कॉलम का नेम सी नेम। बिल्कुल इसी को कॉपी करके जो कंट्री का आईडी है वो मैं यहाँ पर एज ए वैल्यू में पास कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ सी I D. ये देखिए, अब इसके बाद जैसे ही ये हमारा सारा ऑप्शन टैग बन जाएगा तो मेरे को इसको रिटर्न करना है। तो यहाँ पर मैं इको लिख देता हूँ एस टी आर। तो बेसिकली ये फाइल हमारे लिए क्या कर रही है, ये जितने भी हमारे को कंट्रीज मिलेंगी उन सबको आपस में अपेंड कर देगी ऑप्शन बटन के अंदर, और जो हम यहाँ पर प्रिंट कर रहे हैं इको, ये हमारे पास इस वाले पेज में आ जाएगा डाटा नाम के वेरिएबल के अंदर। यहाँ पे आप देख रहे हैं, और इसको मैंने कंट्री के अंदर अपेंड कर दिया। तो एक बार मैं आपको फाइल को सेव करके एक बार चेक करा देता हूँ ब्राउजर के अंदर। यहाँ गया मैं, पेज को रिफ्रेश किया, ये देखिए यहाँ पर कंट्रीज लोड हो चुकी हैं। आप देख रहे हैं इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश। मगर अगर मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ पाकिस्तान या कोई भी कंट्री, तो यहाँ पर स्टेट लोड नहीं हो रही। अब मुझे क्या करना है, मुझे सबसे पहले इस पे इवेंट लगाना है, इस वाले सेलेक्ट बॉक्स पे, कि जैसे ही मैं इसकी कोई भी वैल्यू चेंज करूं तो जो हमारा ये स्टेट नाम का हमारे पास सेलेक्ट बॉक्स है इसके अंदर स्टेट्स लोड हो जाएं। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, मुझे इसका सिलेक्टर बनाना है और इस पे इवेंट लगाना है ऑन चेंज। तो मैं यहाँ पर सिलेक्टर बना रहा हूँ कंट्री के लिए। यहाँ मैंने लिख लिया कंट्री, जो मेरा सेलेक्ट बॉक्स है कंट्री, और उस पर मैं यहाँ पर इवेंट लगाऊंगा चेंज। तो उसके लिए यहाँ पर मैं मेथड यूज़ कर रहा हूँ ऑन, और ऑन के अंदर सबसे पहला जो पैरामीटर है वो है चेंज, मतलब कि जो इवेंट का नाम है। उसके बाद मैं यहाँ पर फंक्शन बना लेता हूँ अपना।
और इसके अंदर मेरे को यहाँ पे क्या करना है, मेरे को कंट्री की वैल्यू पिक करनी है। तो मैं यही वाला सिलेक्टर ले रहा हूँ दोबारा से और यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेता हूँ, वेरिएबल कंट्री, और इसी के अंदर जो ये मेरा सिलेक्टर है कंट्री, इसकी मेरे को वैल्यू उठानी है, जो सी भी वैल्यू मैंने सेलेक्ट की है। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ वैल। अब यहाँ पर हमारे पास कंट्री तो आ चुकी है जो भी हमने सेलेक्ट करी है। अब उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर स्टेट भी फिल करना चाहता हूँ। जो हमारे पास स्टेट नाम का सिलेक्ट बॉक्स है उसके अंदर सारी वैल्यूज को मेरे को फिल भी करना है। तो उसके लिए भी मेरे को यहाँ पर ajax की कॉल लगानी पड़ेगी और लगभग सेम ही काम करना पड़ेगा जो हमने यहाँ पर ऊपर किया है। तो मैं क्या करता हूँ, इसी फंक्शन को यूज कर लेता हूँ, मगर ये फंक्शन जो है अभी सिर्फ कंट्री लोड कर रहा है। तो यहाँ पर भी हमें एक if condition लगानी पड़ेगी। मेरे को यहाँ पर इस फंक्शन के अंदर एक पैरामीटर पास करना पड़ेगा जो ये बताएगा कि मेरे को कंट्री का डाटा लोड करना है या स्टेट का। तो देखिए इसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर अपना फंक्शन कॉल कर लेता हूँ लोड डाटा, और यहाँ पर मैं दो पैरामीटर दूंगा। एक तो है हमारे पास जो ये कंट्री का आईडी मिला है, और इसके साथ में मुझे ये भी बताना है कि मैं क्या लोड करना चाहता हूँ, कंट्री या स्टेट। तो उसके लिए देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो मैं पैरामीटर ले रहा हूँ, यहाँ पे एक वैल्यू डाल देता हूँ जिसका मतलब होगा कि मैं स्टेट का डाटा यहाँ पे लोड करवाना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ स्टेट डाटा, ये एक स्टैटिक वैल्यू है, मैं इसको ऐसे यूज़ कर रहा हूँ। आप इसकी जगह कुछ और भी बुलियन वगैरह वैल्यू भी यूज़ कर सकते हैं, जीरो वन वगैरह। और उसके बाद जो सी भी हमारे को ये वैल्यू मिली है, मतलब कि कंट्री का आईडी मिला है, उसको मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ। अब जैसे ही फंक्शन कॉल होगा तो वहाँ पर भी मुझे एज ए दो पैरामीटर लेने पड़ेंगे। तो पहले के लिए यहाँ पर मैं जो इसको एक नेम दे रहा हूँ, वेरिएबल का नेम, वो है टाइप, कि मतलब कि मैं कौन से टाइप की वैल्यू यहाँ पे देखना चाह रहा हूँ, स्टेट या कंट्री। और उसके बाद मैं यहाँ पर जो सा भी आईडी भेज रहा हूँ उसके लिए भी मेरे को यहाँ पे एक वेरिएबल लेना है। उसके लिए मैं यहाँ पर नाम ले रहा हूँ कैटेगरी आईडी। ये देखिए कैटेगरी अंडरस्कोर आईडी। अब इसको मेरे को यूज़ भी करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं अपना एट्रीब्यूट ले लेता हूँ डाटा, क्योंकि इसी के अंदर मेरे को यहाँ से डाटा पास करना है जो मैं इस वाली फाइल की तरफ भेजूंगा। तो वो है टाइप और उसकी कैटेगरी। तो उसके लिए भी यहाँ पर मैं ऑब्जेक्ट फॉर्म में एक वैल्यू ले रहा हूँ। पहले मैं दे रहा हूँ, मैं यहाँ पर टाइप ही ले लेता हूँ वैल्यू, और इसके अंदर भी ये मेरे को जो वैल्यू मिली है टाइप नाम के वेरिएबल के अंदर, उसको मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ। आप नाम अलग अलग भी रख सकते हैं, अभी मैं सेम ही ले रहा हूँ। फिर उसके बाद मेरे को यहाँ से आईडी भेजना है कि कौन सी कंट्री से रिलेटेड मेरे को स्टेट लोड करनी है। तो यहाँ पर जो मैं की ले रहा हूँ उसका नाम है आईडी, और उसके अंदर जो मैं वैल्यू पास कर दूंगा वो है कंट्री आईडी। ये देखिए अब ये वाली फाइल जो है मैं इसको अभी चेंज करूंगा तो ये हमारे को दो तरीके का डाटा रिटर्न कर सकती है, या तो कंट्री का या फिर स्टेट का। तो यहाँ पर मेरे को एक कंडीशन भी लगानी पड़ेगी कि मेरे को यहाँ पर क्या लोड करना है, कंट्री लोड करनी है या स्टेट। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पर एक इफ कंडीशन लगा लेता हूँ। तो इसके अंदर मेरे को क्या करना है, मेरे को यहाँ पे ये बताना है कि जो हमने यहाँ पर टाइप लिया है उसकी वैल्यू क्या आ रही है। अगर उसकी वैल्यू स्टेट है तो हम यहाँ पे स्टेट का डाटा लोड करेंगे, अगर वो कंट्री है तो हम कंट्री का डाटा लोड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं एक वो ले रहा हूँ टाइप और इसकी वैल्यू चेक कर लेता हूँ। जो वैल्यू मैंने नीचे से पास करी है मैं भी आपको दिखा देता हूँ।
ये देखिए स्टेट डाटा, तो यहाँ पर मैंने इसे लिख दिया। देखिए अगर टाइप की जो वैल्यू है वो है स्टेट डाटा, तो यहाँ मैं इस वाली कंडीशन के अंदर आ जाऊँगा और यहाँ पर इसका एक एल्स पार्ट भी बना लेता हूँ। ये देखिए एल्स पार्ट में मैं यहाँ पर कंट्री का डाटा जो है वो लोड कर दूंगा। यहाँ पर मैंने कंट्री का कर दिया, मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं आईडी चेंज कर देता हूँ स्टेट, क्योंकि यहाँ पर जो मेरे पास दूसरा सेलेक्ट बॉक्स है उस पर मैंने आईडी लगाया स्टेट। तो यहाँ पर मेरे को अपेंड नहीं करना, यहाँ पर मेरे को चेंज करनी है एचटीएमएल। ये देखिए एचटीएमएल के अंदर कौन सा डाटा जो मेरे को यहाँ से मिलेगा। अब फर्स्ट टाइम में जब भी ये फंक्शन लोड होगा तो मैं यहाँ इसके अंदर कुछ भी पास नहीं कर रहा हूँ, तो यहाँ पर इसको ना टाइप के अंदर कोई वैल्यू मिलेगी ना कैटेगरी आईडी के अंदर। जब इसको कोई भी वैल्यू नहीं मिलेगी तो इस वाले पेज के अंदर मेरे को कंडीशन बनानी पड़ेगी। अगर इन दोनों की कोई भी वैल्यू सेट नहीं है तो इसका मतलब है कि मेरे को कंट्री का डाटा लोड करना है, और अगर इसके अंदर कोई वैल्यू है तो उसको स्टेट का डाटा लोड करना है। तो इसके आगे की कोडिंग हम यहाँ के जाके कर लेते हैं। मैं फाइल को सेव करता हूँ और यहाँ पर आकर सबसे पहले मैं एक कनेक्शन बना रहा हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पर एक इफ़ की कंडीशन बना लेता हूँ जिसके अंदर मैं ये चेक करूँगा कि टाइप की वैल्यू क्या है। तो यहाँ पर मैं सुपर ग्लोबल वेरिएबल यूज़ कर रहा हूँ जिसका नाम है पोस्ट, और इसके अंदर यहाँ पे वैल्यू ले लेता हूँ टाइप जो मैंने उधर से सेंड करी है दूसरी फाइल से, और यहाँ पे is equal to is equal to empty रख देता हूँ। अगर इसकी कोई भी वैल्यू सेट नहीं है तो उस केस में मेरे को कंट्री का डाटा लोड करना है जिसका कोड मैंने ऑलरेडी कर रखा है। तो यही वाला जो सारा कोड है मैं यहाँ से ये सारा कट कर लेता हूँ और इसके अंदर आकर पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, और इसका एक एल्स पार्ट भी बना लेता हूँ। यही वाली सारी वैल्यू जो कंडीशन मैंने बनाई है इसको यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर डाल देता हूँ और यहाँ पे लगा देता हूँ। अगर इसकी वैल्यू जो है वो है स्टेट डाटा जो मैंने उधर से पास करी है, तो ये इस वाली इफ कंडीशन के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पर भी मेरे को लगभग यही काम करना है, तो यहाँ से मैं कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पर आकर पेस्ट। यहाँ पर मुझे क्या काम करना है, यहाँ पर मेरे को सबसे पहले जो हमारी ये सीक्वल की कमांड है इसमें चेंज करना है, क्योंकि यहाँ पर मेरे को वेयर क्लॉज लगाना है। और जो मैं डाटा भी लोड करने वाला हूँ उसका टेबल का नेम भी अलग है, उसका नाम है स्टेट अंडरस्कोर टीबी। और जो स्टेट टीबी है उसके अंदर मैंने एक कॉलम बनाया था जिसको मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था। उस कॉलम का नेम था कंट्री, जिसके अंदर मैं कंट्री के आईडी लोड कर रहा था। और यहाँ पर हमारे को एक वैल्यू पास करनी है जो मिलेगी मेरे को दूसरे वाले पेज से, यहाँ से। तो देखिए यहाँ से मैंने एक यहाँ पर आईडी नाम की एक वैल्यू जो है यहाँ से सेंड करी है, इसी को मेरे को यहाँ पे डालना है। तो मैं यही वाला सुपर ग्लोबल वेरिएबल ले लेता हूँ, करली ब्रेसेस के अंदर यहाँ मैं इसे पास कर देता हूँ। और यहाँ पर जो मेरे को पोस्ट से जो एक चीज़ मिल रही है जिसका नाम है आईडी, उसको मैंने यहाँ पे पास कर दिया। तो ये कंट्री का आईडी मैंने यहाँ पर पास कर दिया, तो उससे रिलेटेड जितनी भी स्टेट्स होंगी वो सारी हमारे पास यहाँ पे लोड हो जाएंगी इस वाले वेरिएबल के अंदर जिसका नाम है क्वेरी। और अब जो हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन बटन के अंदर हमने वैल्यू डालनी है वो है यहाँ पर एस आई डी, मतलब कि स्टेट आईडी, और यहाँ पर भी एस नेम मतलब कि स्टेट नेम। और जो सा भी हमारे पास डाटा यहाँ पे बन के आएगा, यहाँ पर मैंने उसके लिए ऑलरेडी एक वेरिएबल बनाया हुआ है एस टी आर, इसके अंदर हमारा वो डाटा यहाँ पर हम इको कर देंगे, बेशक वो स्टेट का डाटा हो या फिर कंट्री का डाटा। तो एक बार मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ मैंने इस पेज में क्या क्या किया है। मैंने सबसे पहले यहाँ पे एक कनेक्शन बनाया और यहाँ पे चेक करी है टाइप क्या है, कंट्री है या स्टेट है। तो कंट्री के लिए तो मैंने कुछ भी पास नहीं किया, अगर वो खाली है तो इसका मतलब कंट्री का डाटा लोड करना है फर्स्ट टाइम। और अगर यहाँ पर मैंने टाइप सेंड करी है इस वाले पेज में स्टेट डाटा की, मतलब कि स्टेट का डाटा चाहिए, तो यहाँ पर जो क्वेरी है उसको चेंज कर दिया, यहाँ पर सिर्फ स्टेट लोड होंगी और यहाँ पे जो मैं इको करने वाला हूँ वो भी स्टेट का ही डाटा है। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर जब मैं कंट्री चेंज करूँगा, ये वाली कंट्री, तो यहाँ से मेरे को कंट्री का एक आईडी मिलेगा जो मैंने यहाँ पर कंट्री नाम के वेरिएबल के अंदर पास कर दिया और यहाँ पर अपना लोड टेबल नाम का फंक्शन कॉल कर लिया, जिसके अंदर मैं दो चीज़ें पास कर रहा हूँ कि मेरे को एक स्टेट का डाटा चाहिए और दूसरा कंट्री का आईडी कौन सा है, उसको मैंने यहाँ पर सेंड किया है और इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर स्टेट या कंट्री का डाटा भी लोड किया है। तो ये एक बार मैं आपको फाइल को सेव करके चेक कराता हूँ। मैं यहाँ गया, मैंने पेज को रिफ्रेश किया, ये देखिए फर्स्ट टाइम यहाँ पर कंट्रीज लोड हो रही हैं। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट करता हूँ, तो देखिए यहाँ पर जितनी भी स्टेट्स थी इंडिया की जो भी मैंने डाटाबेस के अंदर डलवाई हुई हैं वो सारी यहाँ पे लोड हो चुकी हैं। मैं यहाँ जाके चेंज करता हूँ पाकिस्तान, तो देखिए पाकिस्तान का डाटा यहाँ पे लोड हो चुका है। मैंने किया बांग्लादेश, तो देखिए बांग्लादेश का सारा डाटा यहाँ पे लोड हो रहा है। और जब मैंने किया इसे खाली, तो यहाँ पर देखिए कुछ भी डाटा लोड नहीं हो रहा। तो बेसिकली जब मैं यहाँ से बिल्कुल ये वाला सिलेक्ट कर रहा हूँ तो इसकी मैंने कोई भी वैल्यू सेट नहीं कर रखी। तो इस एम्प्टी वाले जो सिलेक्ट बॉक्स की वैल्यू है, तो इसके लिए भी वहाँ पर जो हमारे पास दूसरी फाइल है load C S dot P H P, उसके अंदर एक रिक्वेस्ट जारी होगी इस केस में भी। तो मैं चाहता हूँ वो ना जाए, मैं चाहता हूँ कि जैसे मैं इस पर सिलेक्ट करूँ ये तो खाली हो जाए मगर उस वाली फाइल में कोई भी रिक्वेस्ट ना जाए। तो उसके लिए भी मेरे को एक कंडीशन बनानी पड़ेगी। यहाँ पर यहाँ मैं कंडीशन बना रहा हूँ और यहाँ पे लिख रहा हूँ कि जो हमारे पास ये वेरिएबल है, अगर इसका मतलब कि इसकी एम्प्टी वैल्यू नहीं है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर इस इफ कंडीशन के अंदर आ जाएंगे और यहाँ पर उस केस में डाटा को लोड कर देंगे। और इसका यहाँ पर मैं एल्स पार्ट भी बना लेता हूँ। इसका मतलब है कि अगर ये एम्प्टी है तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, जो हमारे पास यहाँ पे एक सिलेक्टर है जिसका नाम है कंट्री, उसको मेरे को एम्प्टी कर देना है।
ये देखिए यहाँ पर मैंने स्टेट को जो है एम्प्टी कर दिया, तो ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। एक बार मैं आपको लास्ट में दोबारा चेकिंग करा देता हूँ। यहाँ देखिए मैंने फाइल को रिफ़्रेश किया। अब यहाँ पर मैं कोई भी कंट्री लोड करता हूँ, ये देखिए उसकी स्टेट आ चुकी है। यहाँ पर पाकिस्तान को सिलेक्ट किया, पाकिस्तान की स्टेट्स हैं। और जैसे ही मैं यहाँ पर सिलेक्ट कंट्री करता हूँ तो ये बिल्कुल खाली हो चुका है। आप देख रहे हैं खाली तो पहले भी था, मगर ये एक रिक्वेस्ट वहाँ पे जा रही होगी दूसरी वाली फाइल में, php की फाइल में, अब वो नहीं जा रही है। ये देखिए, तो ये था हमारा basically dynamic dependent select box जो हमने इस वीडियो में सीखा। अगर आपको इसका कोड चाहिए तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका एक लिंक दे दूंगा, जहां से जाके आप इसे इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.